नमस्कार दोस्तों, जो आपने थंबनेल पर पढ़ा, कैब ड्राइवरों का किराया हुआ पंद्रह रुपए किलोमीटर। अभी मैं आपको कुछ तस्वीरें दिखाऊंगा, उन तस्वीरों को देखकर आप समझ जाएंगे ये कैसे पॉसिबल हो सकता है। बिल्कुल हो सकता है दोस्तों। दोस्तों अभी हाल फिलहाल में आपने देखा कैब ड्राइवरों ने दो दिवसीय हड़ताल की थी और ये हड़ताल क्यों की थी, इसके कई सारे मुद्दे थे, लगभग दस मुद्दे थे, दस मांगे थी। उनमें एक यह भी मांग थी कैब ड्राइवरों का किराया बढ़ाया जाए। जिन मांगों को लेकर दिल्ली के cab driver सड़कों पर उतरे थे और दो दिन का चक्का जाम किया था। अब ये चक्का जाम कितना सफल हुआ, कितना विफल हुआ, ये तो आप बखूबी जानते ही हैं। और आपकी मांगों पर क्या हुआ, आपकी मांगे मान ली गई या नहीं, इसको भी आप बखूबी जानते हैं। और आगे क्या होने वाला है ये भी आपको पता चलता रहेगा हमारे चैनल के माध्यम से। बहुत ही जल्द इस पे मैं एक नई वीडियो बनाने वाला हूं कि हड़ताल के बाद अब क्या लेगी यूनियन फैसला और ड्राइवर, उस पर जल्द ही हमारे चैनल पर वीडियो आने वाली है। तो चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर ऑन कर लें। और अगर आप हमें फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक फेसबुक पेज को ही फॉलो जरूर कर लें। अब आप ये तस्वीरें देखिए, जो मैं अब आपको तस्वीरें दिखा रहा हूं, इनको जरा ध्यान से देख लीजिए। पहली तस्वीर आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये रही आपकी स्क्रीन पर। और इस फोटो में आप देख रहे हैं कि एक cab driver ने अपनी कैब के ऊपर किराया तय कर रखा है और वहां पे मेंशन यानी कि लिख रखा है, और ये किराया है मतलब मिनिमम 99 रुपीज, यानी कि आप एक किलोमीटर जाते हैं, डेढ़ किलोमीटर, दो किलोमीटर या फिर तीन किलोमीटर, तो आपको 99 रुपीज देने ही पड़ेंगे। इसके बाद आगे जो लिखा है वो है पंद्रह रुपए किलोमीटर, यानी कि आप तीन किलोमीटर से या फिर उससे भी अधिक जाते हैं तो आपको पर किलोमीटर के हिसाब से पंद्रह रुपए किलोमीटर देने पड़ेंगे। और ये कैसे मिलेंगे दोस्तों, ये मैं आपको बता देता हूं। ये किसी ऐप बेस्ड कंपनी के थ्रू आपको मिलने वाले नहीं है, क्योंकि ऐप बेस्ड कंपनी अपनी मनमानी चलाती है। जब तक जितने भी ऐप बेस्ड कंपनी है वो सरकार के साथ रजिस्ट्रेशन नहीं, नहीं कर लेती, तब तक जो, जो सरकार ने पॉलिसी बनाई है, जो सरकार ने किराया तय किया है, वो किराया आपको मिलने वाला नहीं है। और ये कंपनियां सरकार के साथ में रजिस्ट्रेशन करने से बच रही हैं, ये सरकार के अंडर में काम करना नहीं चाहती हैं, ये किसी भी प्रकार की ड्राइवर को सुविधा देना नहीं चाहती हैं। तो अब ये ड्राइवर खुद ही अपना किराया तय करेंगे, ये धीरे धीरे ऐप बेस्ड कंपनियों को छोड़ देंगे और, और ये अब ऑफलाइन गाड़ी को चलाना शुरू करेंगे। अगर ये ऑफलाइन गाड़ी को चलाना शुरू करेंगे तभी ये किराया आपको मिल सकता है, जैसा कि इस ड्राइवर भाई ने अपनी कैब पर लिखा है, यानी कि मिनिमम किराया आपका नाइन्टी नाइन रुपीज, उसके बाद पर किलोमीटर का पंद्रह रुपए। तो अगर आप अपना किराया बढ़ाना चाहते हैं, इन ऐप बेस्ड कंपनियों से लड़ाई लड़ना चाहते हैं, इनको सबक सिखाना चाहते हैं, तो आप सभी cab driver भाइयों को एक होना है, संगठित होना है। आपको लड़ाई झगड़ा धरना प्रदर्शन चक्का जाम कुछ भी नहीं करना पड़ेगा।
अगर आप इन ऐप बेस्ड कंपनियों को इनका बाइकआउट कर देते हैं और इसी प्रकार से प्रचार करते हैं ऑफलाइन चलने का, जनता को ये विश्वास दिलाते हैं कि आपको ये टैक्सी ऑफलाइन भी मिल सकती है, वो भी ऐप बेस्ड कंपनियों से कम किराए पर। क्योंकि ऐप बेस्ड कंपनियां क्या करती हैं, इनका अलग अलग रेट होता है, सुबह का रेट अलग होता है, दोपहर का अलग होता है, शाम का अलग होता है। अगर बारिश पड़ गई तो अलग रेट है, कोई त्योहार आ गया तो अलग रेट है, कोई संडे मंडे आ गया तो उसका अलग रेट है। ये कंपनियां कई प्रकार का सर्ज लगा देती हैं जिससे कस्टमर को बहुत ज्यादा पैसे चुकाने पड़ते हैं, लेकिन ये जो पैसे हैं वो ड्राइवर तक नहीं पहुंचते हैं। ड्राइवर की कमीशन काट कूट के उसको नौ दस रुपए से ज्यादा नहीं मिलता है। तो अब कैब ड्राइवरों को इस पर पूरी तरीके से फोकस करना है, जनता को ये कन्विंस कराना है कि ये जो कैब है इसको आप ऑफलाइन ले सकते हैं, इसको हाथ देकर आप रोक सकते हैं और मीटर से चल सकते हैं, क्योंकि सरकार ने इनको मीटर भी मुहैया कराया है। अगर ये मीटर से चलते हैं तो इनको ऐप बेस्ड कंपनियों से ज्यादा किराया मिलेगा, सवारी के पैसे बचेंगे, ड्राइवर का भी फायदा होगा। तो समस्त जितने भी कैब चालक हैं, मैं तो यही कहूंगा कि इस तरह की जो मुहिम है इसमें शामिल हों और इसी तरीके का आप भी अपनी कैब के माध्यम से प्रचार करें, जिससे कि जनता जागरूक हो, उनको इसकी जानकारी हो और वो आपकी कैब को ऑफलाइन भी बुक कर सकें। तो जितने भी cab driver भाई हैं जिन्होंने हमारी वीडियो को अभी तक देखा है, मैं उनसे बस यही पूछना चाहता हूं, क्या इस ड्राइवर ने जो ये मुहिम चालू की है, आप इस मुहिम से कितने सहमत हैं? क्या सभी ड्राइवर भाइयों को ऐसा करना चाहिए? क्या ऐसा करने से आपका किराया बढ़ सकता है, आपको ज्यादा पैसा मिल सकता है? मुझे कमेंट करके दोस्तों जरूर बताएं, मैं आपके कमेंट का इंतजार करूंगा। बाकी मैं तो यही कहूंगा, देखिए जितनी भी ऐप बेस्ड कंपनियां हैं इन पर भरोसा करना बिल्कुल भी जायज नहीं है, क्योंकि ये ये ऐप बेस्ड कंपनियां कभी भी ड्राइवर का साथ नहीं देती हैं। तो क्या है आपकी राय इस पर मुझे कमेंट करके जरूर बताएं दोस्तों। बस बस इस वीडियो करता हूं मैं यहीं पे समाप्त। मिलेंगे किसी और जानकारी से भरपूर वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।